नमस्कार दोस्तों, R K MAHI mathematics classes में आप लोग का स्वागत है। आपका जो है साथी भाई जो है अध्याय टू रसायन को लेकर आए हैं, जो टेंथ क्लास के विद्यार्थियों के लिए काफ़ी अच्छा और सहयोगी सिद्ध होने वाला है। दोस्तों, सब दिन जो objective आप लोग इस चैनल से देखें उससे आज अलग नहीं होगा, तो मेरे वीडियो को देखना छोड़ दीजिएगा। सबसे पहले जो भी हम टॉपिक समझा रहे हैं उस टॉपिक पर ज़्यादा चर्चा करना है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। चलिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर सबसे पहले चैप्टर का नाम क्या है, अम्ल क्षारक एवं लवण। क्या नाम है? अम्ल क्षारक एवं लवण नाम है। इस चैप्टर को ध्यान से देख लीजिए, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, इस चैप्टर में जितने सारे पॉइंट है सारे पॉइंट पर अलग अलग objective बताई जाएगी। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले दो दशमलव एक में हम लोग चलेंगे, किस आधार पर हम लोग objective बताने वाले हैं, वस्तुनिष्ठ प्रश्न बताने वाले हैं, उसको आप अध्ययन शुरू में ही देख लीजिए दोस्तों, अन्यथा आप वीडियो छोड़कर चले जाइएगा। ध्यान दीजिए, पहले समझ लीजिए। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, अम्ल एवं क्षारक के रासायनिक गुणधर्म को समझा। सबसे फर्स्ट जो है दो दशमलव एक को लेकर आए, इसमें हम सत्ताईस objective आप लोगों को अध्ययन कराएंगे, ठीक है दोस्तों। और दूसरी बात यहाँ पर है दो दशमलव दो, इसमें जो है सभी अम्लों एवं क्षारकों में क्या समझाए हैं इसके बारे में हम लेकर आए हैं दोस्तों। पच्चीस objective लेकर आए, कितने लेकर आए हैं? पच्चीस। और दो दशमलव तीन में लेकर आए हैं मात्र दोस्तों दो ही objective इसमें मिलेगा आपको। और दो दशमलव चार में जो है आपको बाईस वस्तुनिष्ठ प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है दोस्तों। अगर वीडियो को पहली बार आप लोग देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए और अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। यही नहीं, इसके डिस्क्रिप्शन में जो है टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर भी सारे वीडियो को देख सकते हैं और इसका स्पेशल प्लेलिस्ट आप लोग को बनकर तैयार किया गया है। तो चलिए हम ज़्यादा आपका समय न लेते हुए question नंबर एक की ओर चलते हैं। चलिए, जो मैंने वादा किया वही वादा हम निभा रहे हैं दोस्तों। यहाँ पर दो दशमलव आप एक देख पा रहे हैं, वही बात है, अम्ल एवं क्षारक एवं रासायनिक गुणधर्म को समझा। क्या दो दशमलव एक में हम बताए हैं ना, तो इसमें सत्ताईस प्रश्नों के जवाब आपको देखने को मिलेगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है तो कौन सा उत्पन्न होता है? तो यहाँ पर जब भी सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करेगा तो आपका ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर सही होगा दोस्तों। यहाँ पर सोडियम सोडियम जो है जिंक ऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस देगा। डी नंबर ऑप्शन नंबर सही है, ठीक है दोस्तों। चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम question नंबर दो की ओर चलते हैं। बहुत अच्छी बात है से आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन प्रेस किए होंगे, क्योंकि ऐसे महत्वपूर्ण वीडियो बहुत कम देखने को मिलते हैं। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, लिटमस पत्र विलयन बैंगनी रंजक होता है जिससे निकाला जाता है। क्या निकाला जाता है दोस्तों? लिटमस बैंगनी रंजक से। तो चलिए question नंबर दो का ए नंबर निकालते हैं, लाइकेन होता है। क्या होता है? लाइकेन। चलिए आगे देखते हैं, सोडियम कार्बोनेट के जलीय विलयन के घोल में मिथाइल और विटर ऑरेंज का घोल मिलते हैं। घोल का रंग परिवर्तन होकर कैसे होता है? घोल का रंग जब परिवर्तन होगा तो कैसे होगा? तीन का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है ए नंबर। कैसे हो जाएगा? पीला रंग का हो जाएगा। कैसे होगा? पीला रंग का हो जाएगा। चलिए आगे question नंबर हम लोग देखते हैं चार की ओर। question नंबर चार मेरा देख लेते हैं।
चलिए यहाँ पर ध्यान देते हैं दोस्तों, यहाँ पर जो है question नंबर आपको चार दिखाई दे रहा है, N O N A O H क्या है, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, इसका एक ट्रिक मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, जो अच्छी तरह से अपने दिमाग में आप बैठा लीजिएगा। ध्यान दीजिएगा, जिसमें, जिसके लास्ट में अगर ओ एच आपको दिखे, जिसके लास्ट में ओ एच दिखे तो आपको क्या होगा उसका आंसर, तो क्षार होगा। क्या होगा, क्षार होगा या भस्म, भस्म होगा। ठीक है दोस्तों, जिसके लास्ट में ओ एच देखेगा क्षार होगा या भस्म। अगर ऑप्शन में भस्म होगा तो भस्म चेकना है, क्षार होगा तो क्षार चेकना है। ठीक है, जिसके शुरू में एच आ जाता है वह कहलाता है दोस्तों अम्ल। क्या कहलाता है, अम्ल कहलाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं, इसमें ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर राइट आंसर सही होगा। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में किस विलयन का उपयोग दीवारों की सफेदी कराने के लिए किया जाता है। ध्यान दीजिएगा, किस विलयन का उपयोग दीवारों को सफेदी कराने के लिए किया जाता है। question नंबर फाइव का आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा बी नंबर। बहुत अच्छी प्रश्न है, अच्छा जवाब है, यहाँ पर बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए बहुत अच्छी बात है, यहाँ पर थोड़ा सा ये खसक गया है, ये इसका सूत्र होता है कली चूना का सूत्र है जो दीवारों को सफेदी कराने में लगता है। ठीक है, चलिए question नंबर छः की ओर चलते हैं। चलिए भैया question नंबर छः की ओर हम लोग चल रहे हैं। एक छात्र जांच परख नली में लिए गए सोडियम बाइकार्बोनेट के तनु विलयन में सार्वभौमिक सूचक की कुछ बूंदें मिलाता है तो निम्नलिखित में से कौन सा रंग दिखाई देता है। तो छः का आपका राइट आंसर सही हो जाता है दोस्तों बी नंबर। क्या हो जाएगा, बी नंबर सही होगा, हरा होगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। जब लिटमस विलयन ना तो अम्लीय होता है और ना ही क्षारीय होता है तब इस विलयन का रंग होता है। अगर विलयन ना तो अम्लीय होता है और ना ही क्षारीय होता है तो इस विलयन का रंग कैसे होता है। ध्यान दीजिएगा, question नंबर सात का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है सी नंबर। कैसा हो जाएगा, बैगनी होगा। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं question number seven. Question number seven अभी हम लोग देखे हैं ना, नहीं सेवन नहीं देखे। question नंबर यहाँ पर हाँ जो है question नंबर आपका सिक्स का आंसर आप बताए हैं बी नंबर होगा, हरा होगा। ठीक है ना, चलिए आगे देखते हैं। जब लिटमस पत्र ना तो अम्लीय होता है और ना ही क्षारीय होता है तब विलयन का रंग कैसे होता है। तो आपको बता दें सात का आपका राइट आंसर सही हो जाएगा सी नंबर बैगनी होगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं question नंबर आठ की ओर। question नंबर आठ मेरा क्या कहता है, खाद्य पदार्थ के डिब्बों पर जिंक के बजाय टीन का लेप होता है क्यों। खाद्य पदार्थों में डिब्बों में जिंक के लेप की जगह पर टीन का लेप क्यों होता है, तो इसका कारण क्या है दोस्तों, हम बताते हैं। question नंबर आठ का सी नंबर राइट आंसर सही होगा। टीन की अपेक्षा जिंक अधिक अभिक्रियाशील होता है, मतलब जिंक का जब भी पेंट किया जाएगा तो वो जल्दी खत्म हो जाएगा, इसीलिए जिंक का नल लेप करके टीन का किया जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं। कौन सा पदार्थ लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है। कौन सा पदार्थ लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है। नौ को नंबर है बी, जो क्षार होता है। ठीक है ना, लाल लिटमस पत्र को क्या करता है, नीला करता है। चलिए question नंबर दस की ओर चलते हैं।
चलिए question नंबर दस आपका सामने है। चलिए यहाँ पर देखिए, जिंक तथा सल्फ्यूरिक अम्ल के बीच अभिक्रिया के निम्नलिखित में कौन सी गैस निकलती है? तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कौन सी गैस निकलेगी, आप अच्छी तरह से इसको देख लीजिए दोस्तों। question नंबर दस का आपका राइट आंसर हो जाता है सी नंबर, हाइड्रोजन गैस निकलेगा, ठीक है, एच टू निकलेगा। चलिए आगे देखते हैं, अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया कर बनाते हैं। तो अम्ल और क्षार जब भी आपस में अभिक्रिया करेंगे तो क्या बनाएंगे? ग्यारह का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है सी नंबर हो जाता है। क्या हो जाता है? सी नंबर। सी नंबर में क्या है आपका लवण है, ठीक है ना, लवण का निर्माण करता है। निम्नलिखित में कौन भस्म नहीं है? तो बता दें दोस्तों जिसके लास्ट में ओ एच होता है उस भस्म होता है, ठीक है ना। तो निम्नलिखित में कौन भस्म नहीं है? तो बारह का आपका राइट आंसर हो जाता है B number N A C L. क्या है एन ए सी एल? नमक है, लवण है, ठीक है ना, ये भस्म नहीं है, ठीक है। चलिए आगे हम लोग question नंबर तेरह को देखते हैं। चलिए question नंबर हम लोग तेरह देखते हैं। question नंबर तेरह में कह रहा है निम्नलिखित यौगिक में कौन अम्ल है? निम्नलिखित यौगिक में कौन अम्ल है? तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, तेरह का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है बी नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? B number H two S O four हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं, निम्नांकित में कौन से प्राकृतिक सूचक है? निम्नांकित में कौन से प्राकृतिक सूचक है? तो चौदह का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है ए नंबर, हल्दी होगा। क्या होगा? हल्दी होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, धातु के ऑक्साइड होते हैं। तो धातु के ऑक्साइड कैसे होते हैं? तो धातु के ऑक्साइड दोस्तों होते हैं अम्लीय होता है। क्या होता है? अम्लीय होता है। चलिए question नंबर आगे हम लोग question नंबर सोलह को देखते हैं। question नंबर सोलह दोस्तों कह रहा है निम्नलिखित में कौन से क्षारीय ऑक्साइड है? तो ध्यान दीजिएगा सोलह का आपका राइट आंसर सही हो जाता है D number N A two O हो जाएगा क्षारीय ऑक्साइड, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं, बुझा हुआ चूना है तो बुझा हुआ चूना कौन सा होगा? ए नंबर होगा direct, C A O H का टू होगा, ठीक है तो दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं, जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाते हैं? तो जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाते हैं? अठारह का आपका राइट आंसर सही हो जाता है, बी नंबर हो जाता है, क्षार कहलाता है, ठीक है दोस्तों। चलिए निम्नलिखित में कौन क्षारक हो अम्ल है? निम्नलिखित में कौन सा क्षारक अम्ल है? उन्नीस का आपका राइट आंसर हो जाता है दोस्तों बी, सल्फ्यूरिक अम्ल हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? बी हो जाएगा, सल्फ्यूरिक अम्ल हो जाएगा, ठीक है। चलिए question नंबर बीस को हम लोग देखते हैं। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बहुत अच्छा ही प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है। अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन होता है दोस्तों, अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन होता है, क्या होता है? आप लोग ध्यान दीजिए, यहाँ पर अम्लीय होगा। क्या होगा दोस्तों? अम्लीय होगा। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, बैटरी का अम्ल है, बैटरी का अम्ल है दोस्तों, यहाँ पर इक्कीस नंबर का राइट आंसर हो जाता है सी नंबर। क्या हो जाता है? सी नंबर, सांद्र H two S O four हो जाता है। क्या हो जाता है दोस्तों? सांद्र H two S O four. चलिए आगे देखते हैं हम लोग, लैंगिक तेल किस प्रकार का सूचक है? लैंगिक तेल किस प्रकार का सूचक है? बाईस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है सी नंबर। क्या हो जाता है? सी नंबर, गंधकीय होता है। क्या होता है? गंधकीय होता है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं question नंबर तेईस की ओर। question नंबर तेईस आपको दोस्तों क्या बता रहा है, यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में कौन सा आयल लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है? कौन सा आयल मतलब कौन सा तेल लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है? तेईस का आपका राइट आंसर बी नंबर हो जाता है दोस्तों, सी एल पर माइनस होगा। क्या होगा? सी एल पर माइनस। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा प्रबल क्षारक है? निम्नलिखित में कौन सा प्रबल क्षारक है? चौबीस का आपका राइट आंसर ए हो जाता है, एन ए ओ एच होगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं, लिटमस लाल लिटमस पर को नीला कर देता है, विलयन का पीएच मान होगा। अगर लाल लिटमस पर को नीला कर देता है तो उस विलयन का पीएच मान क्या होगा दोस्तों? तो बी नंबर होगा, सात से अधिक होगा। क्या होगा? सात से अधिक होगा। इसका मतलब क्या है? क्षारीय होगा, ठीक है ना दोस्तों, सात से अधिक क्षारीय होता है। चलिए आगे देखते हैं question नंबर छब्बीस की ओर। question नंबर छब्बीस क्या कहता है दोस्तों, यहाँ पर ध्यान दिया जाए, अच्छा प्रश्न है।
और अच्छा जवाब भी है। अम्ल के जलीय विलयन निम्नांकित में से कौन सा उत्पाद करता है? अम्ल का जलीय विलयन निम्नांकित में से कौन सा उत्पाद करता है? ध्यान दीजिएगा दोस्तों, सत्ताईस का बी नंबर राइट आंसर सही है, एच पर प्लस अम्ल की ये पहचान होती है, ठीक है ना, जलीय विलयन का। चलिए आगे देखते हैं, निम्नांकित में यौगिक में कौन सा दुर्बल अम्ल होगा? निम्नांकित में यौगिक में कौन सा दुर्बल होगा? सत्ताईस का दोस्तों बी नंबर राइट आंसर सही होगा, C H three C double O H, C H three C double O H, ठीक है दोस्तों। चलिए अब question नंबर यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, दो दशमलव एक का सत्ताईस आपका खत्म हुआ। अब हम लोग दो दशमलव दो का देखेंगे, दो दशमलव दो किस चीज़ पर आधारित है उसको हम लोग अध्ययन करेंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों यहाँ पर दो दशमलव दो आप लोग देख रहे हैं, दो दशमलव दो में किस चीज़ पर दिया गया है, यहाँ पर देखिए सभी अम्लों एवं क्षारकों में क्या समझाएं। यहाँ पर देखिए दो दशमलव दो, इसमें मात्र आपको दो ही प्रश्न मिलेंगे। यहाँ पर देखिए निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ जलीय विलयन को नीले लिटमस पत्र को लाल करता है? तो जब नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है दोस्तों तो समझ जाना है सो वह कौन सा विलयन हो सकता है, तो वो विलयन दोस्तों हो जाएगा आपका अम्लीय होगा। क्या होगा दोस्तों? अम्लीय होगा, ठीक है। चलिए question नंबर दो को देखते हैं। यहाँ पर सभी अम्ल जल को में घुलकर प्रदान करता है, तो सभी अम्ल जल में घुलकर क्या प्रदान करता है? तो एच पर प्लस आयन प्रदान करता है, ठीक है दोस्तों। इससे मात्र दो ही प्रश्न आपका है। अब चलते हैं दो दशमलव तीन में, दो दशमलव तीन में चलते हैं। चलिए यहाँ पर देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर दो दशमलव तीन अम्ल एवं क्षारक के जलीय अम्ल एवं क्षारक के विलयन कितने प्रबल होते हैं। यहाँ पर इसमें आप लोगों को आंसर प्रश्न आपको 25 प्रश्नों का जवाब आप लोगों को देखने को मिलेगा। चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर कोई विलयन लाल लिटमस पत्र को नीला कर देता है, इसका पीएच मान क्या होगा? तो जब लाल को नीला करता है तो इसका पीएच मान क्या होगा? एक का आपका बी नंबर होगा, दस हो जाएगा इसका पीएच मान। चलिए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में कौन प्रबल अम्ल है? तो निम्नलिखित में प्रबल अम्ल आपका ए नंबर राइट आंसर होगा, H two S O four होगा, ठीक है दोस्तों। चलिए बहुत अच्छी बात है, आप लोग इस वीडियो को देख पा रहे हैं। आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, लवण N A H two C O three का जलीय विलयन का पीएच मान, यहाँ पर जलीय विलयन का पीएच मान कितना होगा? तीन का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है बी नंबर। जलीय विलयन का पीएच मान N A two C O three का पीएच मान कितना होगा? सात से अधिक हुआ, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, ऑक्सैलिक अम्ल के प्राकृतिक स्रोतों को निम्नलिखित में है, तो यहाँ पर ऑक्सैलिक अम्ल का क्या होगा? चार का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है बी नंबर, क्या होगा? टमाटर होगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, हमारा शरीर का पीएच के कितने परास के बीच कार्य करता है? हमारे शरीर का पीएच के कितने परास का काम करता है? तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, question नंबर फाइव का राइट आंसर आपको हो जाता है बी नंबर, सात से, यहाँ पर ध्यान दीजिए सात से सात दशमलव आठ, बी नंबर ऑप्शन है। चलिए question नंबर छः देखते हैं हम लोग।
यहाँ पर देखिए टार्टरिक अम्ल का निम्नांकित में से, निम्नलिखित में से किसमें पाया जाता है? टार्टरिक अम्ल निम्नलिखित में से किसमें पाया जाता है? तो ध्यान दीजिएगा दोस्तों, छः का आपका राइट आंसर हो जाता है डी नंबर। क्या हो जाता है? डी नंबर, इमली में पाया जाता है। टार्टरिक अम्ल किसमें पाया जाता है? इमली में पाया जाता है, ठीक है ना दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं। मधुमक्खी के डंक एक अम्ल छोड़ता है जिसके कारण दर्द और जलन अनुभव होता है, यह अम्ल होता है। मधुमक्खी के डंक में कौन से अम्ल होते हैं? सात के आपका राइट आंसर ए नंबर हो जाता है, मेथेनोइक अम्ल हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? मेथेनोइक अम्ल हो जाएगा, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं question नंबर सात की ओर। question नंबर आठ में हम लोग देखते हैं, यहाँ पर दिया हुआ है निम्नलिखित में किसके कारण अम्ल वर्षा होती है? निम्नलिखित में किसके कारण अम्ल वर्षा होती है? आठ का आपका राइट आंसर हो जाता है बी नंबर, सी ओ टू हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? सी ओ टू। चलिए आगे देखते हैं, टूथपेस्ट में कैसा होता है? टूथपेस्ट कैसा होता है? तो नौ का आपका दोस्तों हो जाता है राइट आंसर, नौ का हो जाता है बी नंबर, यहाँ पर क्षारीय हो जाता है। टूथपेस्ट में क्या होता है? क्षारीय होता है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है। अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है दोस्तों यहाँ पर दस नंबर, question नंबर दस का आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, जो सात से कम होगा। क्या होगा? सात से कम होगा। चलिए question नंबर ग्यारह की ओर हम लोग चलते हैं। बहुत अच्छी प्रश्न है। अम्लीय वर्षा के जल का पीएच मान होता है, अम्लीय वर्षा का जल का पीएच मान होता है ग्यारह का बी नंबर हो जाएगा राइट आंसर होगा, यहाँ पर पाँच दशमलव छः से कम होगा। आगे देखते हैं, सिरका में निम्न में से कौन सा अम्ल पाया जाता है? सिरका में से निम्न में से कौन सा अम्ल पाया जाता है? बारह का दोस्तों राइट आंसर हो जाता है डी नंबर। क्या हो जाता है? डी नंबर, एसिटिक अम्ल होगा। क्या होगा? एसिटिक अम्ल। चलिए आगे देखते हैं हम। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं हम लोग, चीनी के डंक में कौन सा अम्ल पाए जाते हैं? यहाँ पर देखा जाए चीनी के डंक में, चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? अच्छा, चींटी के डंक में आपका आंसर जो है तेरह का आपका राइट आंसर सी हो जाएगा। यहाँ पर मेथेनोइक अम्ल पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए, कोई घोल नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है तो घोल का पीएच मान होता है। नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है तो घोल का पीएच मान होता है। चौदह का आपका राइट आंसर ए हो जाएगा, दो होता है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं, अम्लीय ऑक्साइड के विलयन का पीएच का मान होगा, अम्लीय ऑक्साइड का विलयन का पीएच का मान होगा पंद्रह का आपका राइट आंसर डी हो जाता है, चार होगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं question नंबर सोलह। question नंबर सोलह में क्या कह रहा है दोस्तों, यहाँ पर मिल्क ऑफ मैग्नीशियम का पीएच मान होता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशियम का पीएच मान होता है तो सोलह का आपका डी नंबर होगा, दस दशमलव पाँच होगा। चलिए आगे देखते हैं, किस किस पीएच मान वाला विलयन सबसे अधिक अम्लीय होता है? किस पीएच मान वाला विलयन सबसे अधिक होता है? सत्रह का आपका राइट आंसर ए हो जाता है एक, ठीक है दोस्तों। दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, बहुत अच्छा ही प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है।
चलिए उन्नीस नंबर क्या कहता है, निम्नलिखित में से पीएच मान कौन सा मान क्षारक विलयन का मान होता है? कौन सा मान क्षारक विलयन का मान होता है? उन्नीस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है डी नंबर होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं। किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान होता है, किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है? सात होता है, ऑप्शन नंबर बी है। शुद्ध जल का पीएच मान होता है तो सात होता है, ऑप्शन नंबर बी होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। बहुत अच्छा प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पर देखिए, निम्नांकित में कौन सबसे प्रबल अम्ल है? निम्नांकित में कौन सबसे प्रबल अम्ल है? बाईस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है डी नंबर। क्या हो जाता है? डी नंबर एच आई होगा। चलिए आगे देखते हैं, किस पीएच मान वाला विलयन सबसे अधिक क्षारीय होगा? किस विलयन का पीएच मान वाला सबसे क्षारीय होगा? तो तेईस का आपका राइट आंसर हो जाता है सी नंबर। क्या हो जाता है? सी नंबर, पीएच ग्यारह हो जाएगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, निम्नांकित में विश्लेषित सूचक है, तो यहाँ पर चौबीस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है सी नंबर, मेथिल ऑरेंज हो जाएगा। ठीक है, चलिए हम लोग लास्ट प्रश्न हम लोग देख रहे हैं, दो दशमलव तीन का लास्ट प्रश्न हम लोग देख रहे हैं, पच्चीस सवालों का जवाब देखें। निम्नलिखित में से किसके द्वारा औद्योगिक क्षेत्र में अम्ल वर्षा होती है? निम्नलिखित में किसके द्वारा औद्योगिक क्षेत्र में अम्ल वर्षा होती है? तो पच्चीस का आपका राइट आंसर हो जाता है बी नंबर, आपका सल्फर डाइऑक्साइड। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग चलेंगे दो दशमलव चार की ओर। दो दशमलव चार में आपको बाईस प्रश्नों का उत्तर देखने को मिलेगा। चलिए दोस्तों, अब दो दशमलव चार में हम लोग चल रहे हैं, इसमें आपको बाईस प्रश्नों का जवाब आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर किसके बारे में है, देखिए यहाँ पर लवण से संबंधित संबंध में अधिक जानकारियाँ, लवण से जितने भी संबंध में है उसकी अधिक जानकारियाँ दो दशमलव चार आपको बुला रहे हैं। चलिए आगे देखते हैं। question नंबर एक, सोडियम क्लोराइड के जलीय विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित करने पर वियोजित होकर सोडियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, इस प्रक्रिया को कहते हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एक आपका राइट आंसर सही है, क्लोर क्षार अभिक्रिया से। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं question नंबर दो की ओर। question नंबर दो में क्या रहा है, निम्नलिखित में से कौन सही है? निम्नलिखित में से कौन सही है? तो दो का आपका राइट आंसर बी हो जाता है, N A two C O three दस एच टू ओ। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। सोडियम कार्बोनेट का अनुसूत्र होता है, सोडियम कार्बोनेट का अनुसूत्र होता है, तो तीन नंबर का ए नंबर राइट आंसर है N A two C O three. चलिए question नंबर हम लोग चार देखते हैं। question नंबर चार में कह रहा है से किसी रासायनिक अभिक्रिया को गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त किया जाता है। तो यहाँ पर कोई भी किस रासायनिक अभिक्रिया को गर्म करने पर प्लास्टर ऑफ पेरिस प्राप्त होता है, तो आपका चार का बी नंबर है जिप्सम का। ठीक है दोस्तों, चलिए बी नंबर है। विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र होता है, विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र होता है, तो पाँच का आपका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा C A O C L two. ठीक है दोस्तों, आगे हम लोग देखते हैं question नंबर छः की ओर। question नंबर छः आपका बहुत ही महत्वपूर्ण है।
संगमरमर का रासायनिक सूत्र होता है, संगमरमर का रासायनिक सूत्र होता है। तो छः का दोस्तों राइट आंसर आपका हो जाता है, छः का आपका राइट आंसर क्या हो जाता है दोस्तों, ए नंबर होगा, C A C O three calcium carbonate संगमरमर का सूत्र होता है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से गैस चूने के पानी को दूधिया कर देता है? निम्नलिखित में कौन से गैस चूने के पानी को दूधिया कर देता है? सात का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है C number, C O two हो जाएगा। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में कौन लवण है? निम्नलिखित में कौन लवण है? आठ का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है सी नंबर, क्या हो जाता है C number K two S O four हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित में लवण कौन है? निम्नलिखित में लवण कौन है? यहाँ पर बी नंबर राइट आंसर सही होगा, एन ए सी एल मतलब लवण किसको बोलते हैं, नमक को। चलिए आगे देखते हैं, बेकिंग पाउडर एक मिश्रण है, बेकिंग पाउडर एक मिश्रण है। दस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है डी नंबर, दस का D number N A H C O four एवं टार्ट्रिक अम्ल हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे हम लोग देखते हैं question नंबर ग्यारह की ओर। question नंबर दोस्तों ग्यारह बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसको छोड़ना बहुत ठीक नहीं है। नीला तोता का रासायनिक सूत्र होता है, नीला तोता का रासायनिक सूत्र होता है। ग्यारह का दोस्तों हो जाता है आपका राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा, C U S O four into पाँच H two O, C U S O four into पाँच एच टू ओ। आगे देखते हैं हम लोग, शल्य चिकित्सा में टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए प्रयुक्त होने वाली रासायनिक पदार्थ है। शल्य चिकित्सा में टूटी हुई हड्डियों को जोड़ने के लिए प्रयुक्त होने वाले रासायनिक पदार्थ है। तो बारह का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है C number, plaster of Paris हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं हम लोग। बहुत अच्छा ही प्रश्न है दोस्तों, आप लोग को जो जबान दिए हैं उसी के अनुसार हम लोग चल रहे हैं, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है? प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम आपका हो जाता है तेरह का ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर है, कैल्शियम सल्फेट अर्ध हाइड्रेट। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र हो जाता है दोस्तों ए नंबर है, N A H C O three हो जाएगा। ठीक है, धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो धोने का सोडा का रासायनिक सूत्र आपका बी नंबर होगा, N A two C O three दस एच टू ओ। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं हम लोग सोलह की ओर। question नंबर सोलह आपका क्या कहता है? यहाँ पर बहुत अच्छा प्रश्न है, प्लास्टर ऑफ पेरिस मतलब जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? प्लास्टर ऑफ पेरिस मतलब जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सोलह का आपका बी नंबर है, C A S O four into one by two H two होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए बहुत अच्छा प्रश्न है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। न जाने क्यों तेरा मिलकर बिछड़ना याद आता है, सोडा एस का रासायनिक सूत्र याद आता है, चलो हम देखते हैं इनका नाम क्या आता है। चलिए दोस्तों question नंबर सत्रह, सोडा एस का रासायनिक सूत्र आप लोग देख पा रहे हैं, आपका बी नंबर राइट आंसर सही होगा, N A two C O three होगा। ठीक है सो दोस्तों, सोडियम कार्बोनेट होता है, आयोडीन आयोडीन युक्त नमक है, आयोडीन युक्त नमक है। अठारह का आपका राइट आंसर सी हो जाता है दोस्तों, ए और बी दोनों, मतलब ये भी आपका है और ये भी आपका है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग उन्नीस नंबर देखते हैं। चलिए बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों, इसको भूल मत कीजिएगा, छोड़िएगा मत। निम्नलिखित में से विजातीय यौगिक है, निम्नलिखित में से कौन विजातीय यौगिक है? उन्नीस का दोस्तों राइट आंसर सही हो जाएगा आपका D number, plaster of Paris होगा। सी ए सी ओ थ्री का प्रचलित नाम क्या होगा? सी ए सी ओ थ्री का प्रचलित नाम क्या होगा?
दोस्तों 20 का आपका राइट आंसर सी हो जाएगा, विरंजक चूर्ण होगा। ठीक है दोस्तों, आगे हम लोग देखते हैं, बहुत अच्छा ही प्रश्न देखने को मिल रहा है। चलिए दोस्तों, चूना एवं जल का रासायनिक नाम क्या है? चूना एवं जल का रासायनिक नाम क्या है? इक्कीस का आपका राइट आंसर सही होगा, बी नंबर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होगा। ठीक है, आगे लास्ट प्रश्न, निम्नांकित में कौन ग्लोबर लवण सूत्र है? तो बाईस का आपका राइट आंसर ए नंबर हो जाता है, N A two S O four दस एच टू ओ। दोस्तों इसमें कुल प्रश्नों के जवाब हम पचहत्तर प्रश्नों के जवाब दिए हैं, जो चार ग्रुप में इस सारी सवालों के जवाब दिए हैं। दोस्तों आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि ऐसे महत्वपूर्ण वीडियो आप तक हम पहुंचाते रहें। मेरा नाम हुआ रुपेश कुमार माही। अब इस चैनल से देख पा रहे हैं आर के MAHI MATHEMATICS CLASSES से आपका हमेशा आभारी रहेगा, हमेशा सहयोग करेंगे। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। आर के माही, चलिए आज के लिए अलविदा। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, वंदे मातरम दोस्तों, जय जय श्री राम।